सभी को नमस्कार। YouTube के इस चैनल पर परसों या दो दिन पहले मैंने शिलोञ्छ एक भूली बिसरी जीवनचर्या इस शीर्षक से एक वक्तव्य प्रस्तुत किया था। कभी-कभी शब्द की लंबी यात्रा का संधान करते हुए हमको लगने लगता है कि कितनी सुदीर्घ सांस्कृतिक यात्रा और संस्कृतियों के कितने प्रस्थान और कितने समाज और कितने जातीय अनुभव वह शब्द अपने साथ समेट कर हमारे समय तक चला आया है। हमारे पुरखों की हजारों साल पहले की कैसी कैसी स्मृतियां उस एक शब्द के पीछे छिपी हुई हैं, यह भी हम अनुभव करते हैं। शिलोञ्छ पर सीला बीनना, जिससे भारतीय भाषाओं में शब्द, समानांतर शब्द चला, उस पर बोलते हुए मुझे लगा, मुझे यह भी लगा कि भारतीय भाषाओं में एक चेतना पिरोई हुई है। यह मैं अपना सौभाग्य समझता हूं कि मेरे उस वक्तव्य पर, जैसा कि मेरे अनेक वक्तव्यों के साथ हुआ, देश के अनेक गणमान्य चिंतकों, साहित्य के अध्येताओं की सुचिंतित प्रतिक्रियाएं मुझे मिली और उसके साथ मुझे यह भी लगा कि कुछ छूट गया है। उस समय बोलते समय भी मैंने कुछ छोड़ ही दिया था, पर इन प्रतिक्रियाओं के बाद जो लगा कि जो छूट गया है और बहुत कुछ जो जोड़ा जा सकता था, उसे मुझे फिर से समेटते हुए अपने शिलोञ्छ संबंधी वक्तव्य का एक परिशिष्ट और कहना चाहिए, बोलना चाहिए। संस्कृत के प्रखर युवा अध्येता और कवि डॉक्टर प्रवीण पंड्या मेरे वक्तव्यों को ध्यान से सुनते हैं और उन पर सुचिंतित टिप्पणियां भी वे हर बार देते हैं। इसे मैं अपना सौभाग्य समझता हूं। पर मुझे बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक प्रसन्नता हुई जब हिंदी साहित्य की जानी मानी विदुषी डॉक्टर रीता रानी पालीवाल ने मुझसे इस वक्तव्य को सुनकर बात की और उन्होंने पचपन साल, पचास, पचपन, छप्पन साल पहले की अपनी बचपन की स्मृतियां साझा की। उन्होंने कहा कि हम ब्रज क्षेत्र में रहे और वहां पर भी हमने देखा अपने बचपन में कि।
खेतों से अनाज चुनते हैं लोग और उसको सिला कहते हैं। ब्रजभाषा में रस्व इकार हो गया है, ऐसा उन्होंने बताया। उन्होंने यह भी बताया कि सिला बीनते हुए जिन लोगों को हमने देखा, उसमें पिछड़े हुए तबके के लोग तो थे ही, विशेषकर स्त्रियाँ, लेकिन उसमें सवर्ण समाज की स्त्रियाँ भी रहती थीं। और यह बहुत महत्वपूर्ण है कि हमारे ब्राह्मण ज्ञानी जन, तपस्वी जन सिला बीन करके और पेट पालते थे, पेट भरते थे, गुजारा करते थे। किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते थे, किसी के सामने गिड़गिड़ाते नहीं थे और स्वावलंबन की उनकी एक दिनचर्या थी, एक पर्यावरण की चिंता उनको जो थी, जो कुछ छूट गया है, बचा हुआ रह गया है और किसी के काम अब नहीं आना, आने वाला है। चिड़िया भी चुप करके तृप्त हो चुकी हैं शायद उससे, तब उसको बीनने वो पहुँचते थे। लेकिन हमारे समय में जो पचपन साल पहले का भारत, साठ साल पहले का भारत, सत्तर साल पहले का भारत, जिसकी सारी स्मृतियाँ धो पहुँच दी गई हैं हमारे दिमागों से और एक कूड़ा भर दिया गया हमारे दिमागों में उसकी जगह औपनिवेशिक काल में, उसको फिर से हम जिलाते हैं जैसा कि धर्मपाल करते हैं, तो बहुत सारे अछूते अध्याय हमारी संस्कृति के खुलते हैं। और ये महत्वपूर्ण थी मेरे लिए जानकारी की समाज के अनेक वर्ग जिनको कि विप्र वर्ग कहा जाता है, उनकी महिलाएँ भी ये काम करती थीं। कुछ और घर में अनाज होगा यह सोचकर, या घर में अनाज नहीं है कुछ आ जाएगा यह सोचकर भी। डॉक्टर रमाकांत पांडे जाने माने विद्वान हैं संस्कृत के, प्रतिष्ठित साहित्य के मर्मज्ञ विद्वानों में हमारे देश के वो गिने जाते हैं। उन्होंने टिप्पणी अपनी भेजी और उसमें उन्होंने कहा कि लोक में शीला शब्द अब भी प्रचलित है। बचपन में हमने भी अपने खेतों में शीला चुना, उंछन भी किया। अनाज की गहाई करते हुए बैल अधिक चने और गेहूँ खा जाते थे। हमने उस गोबर को धोकर अनाज निकालते हुए तथा उससे आजीविका चलाते हुए लोगों को देखा है। पता नहीं यह वृत्ति कहीं उल्लिखित भी है या नहीं। शीला केवल अनाज चुनने मात्र से संबद्ध नहीं नहीं है। आलू और प्याज की खुदाई के बाद उन खेतों को खोद कर भी लोग शीला बीनने का कार्य करते थे। जो खुदाई कर लिए जाने के बाद भी खोदने से कुछ नीचे बचे रह गए हैं, उनको भी खोद कर कुछ लोग निकालते हैं, उसको भी शीला ही कहा गया समाज में।
यह जो टिप्पणी इसे पढ़ते हुए मुझे संस्कृत का एक पुराना श्लोक याद आया। मैंने चूँकि संस्कृत में लोक जीवन की परंपरा संबंधी जो सुभाषित हैं, बहुत सारी कविताएँ हैं, एक लंबी सुदीर्घ परंपरा है संस्कृत में लोक जीवन पर लिखने वालों की, लोकधर्मी परंपरा की एक कवि, कविता परंपरा संस्कृत में है, उस पर मैंने कुछ कार्य किया है। तो अल्लराज की एक <clears throat> रस तरंगिणी है, बारहवीं शताब्दी की कृति है, अलंकार शास्त्र की, उसमें एक श्लोक दिया है। डॉक्टर रीता रानी पालीवाल ने और प्रोफेसर रमाकांत पांडे जी ने जो कहा उसके संदर्भ में इस श्लोक को पढ़ा जाए। न भिक्षा दुर्भिक्षे पतति, दुरवस्था कथम ऋणम लभन्ते, कर्माणि द्विज परिवृणान कारयति कः। अदत्वापि ग्रासम दिनमणि रसावस्तमयते। क्व यामः किम कुर्मो गृहिणी गहनो जीवन विधि। शिखरणी छंद है। और हमने पंडित बच्चूलाल अवस्थी को सुनाया यह छंद लगभग चालीस साल पहले आज से। तो भाव विभोर हो गए थे, आँखों में उनके थोड़े से आँसू जैसे आ गए, क्योंकि उनको भी सत्तर पचहत्तर साल पहले की अपने बचपन, आज से सत्तर पचहत्तर साल पहले की स्मृतियाँ। उस समय जब हमने सुनाया था, हो सकता है वो तीस चालीस साल पहले की स्मृतियाँ वो उनके भीतर आई होंगी। और उन्होंने कहा कि बहुत बड़ा कवि है ये जिसने लिखा है, लेकिन कह क्या रहा है? न भिक्षा दुर्भिक्षे पतति। दुर्भिक्ष का समय है, अकाल का समय है, भीख नहीं गिरती हाथ में। दुर्वस्था कथम ऋणम लभन्ते। जिनकी माली हालत है, जिनकी हालत खराब है, दुर्वस्थ जो लोग हैं, वो ऋण भी कहाँ से पाएँगे? हमारे जैसे कर्ज कहाँ से मिलेगा? न भिक्षा दुर्भिक्षे पतति दुर्वस्था कथम ऋणम लभन्ते, कर्माणि द्विज परिवृणान कारयति का। और हम द्विज हैं, हमसे काम भी कौन कराएगा? है यह सोच कर के काम मांगने चले जाएँ कि कुछ मजदूरी करा लीजिए, हमसे कुछ मिल जाएगा, तो हम तो ऊँची जात के ब्राह्मण हैं, हमसे काम भी कौन कराएगा? द्विज परिवरणों से काम कौन करवाएगा? द्विज परिवरणान कार्य कर्माणि कारयति कः। न भिक्षा दुर्भिक्षे पतति दुर्वस्था कथम ऋणम लभन्ते कर्माणि द्विज परिवरणान कारयति कः। अदत्वापि ग्रासम दिनमणि रसावस्तमयते। एक कोर दिए बिना सूरज देवता अस्त हो जाते हैं दिन भर। क्वयाम किम कुर्मो गृहिणी गहनो जीवन विधि। कहाँ जाएँ और क्या करें हे गृहिणी घरवाली, जीवन की विधि ही बड़ी गहन है।
इसी पर थोड़े मुग्ध हुए थे पंडित बच्चूलाल अवस्थी, क्योंकि उन्होंने कहा कि विधि शब्द का प्रयोग कहाँ से उसने लिया है तो मीमांसा का है कि ये तो पंडितों की बात है, लेकिन 1200 साल पहले 1000 साल पहले के गाँव का एक ब्राह्मण विप्र, उसकी तो बड़ी और भी खराब हालत है। जिन दलित वर्ग के लोगों पर, निम्न वर्ग के लोगों पर रामविलास शर्मा कविता लिख रहे हैं और कह रहे हैं कि वो सीला बीनते हैं, चर्मकार, कदाचित उससे भी चिंतनीय अवस्था उसकी है, क्योंकि वो चाहता है कहीं मजदूरी कर लूँ और वो भी नहीं कर पा रहा है। दुर्भिक्ष है तो सीला तो बचा ही नहीं है अकाल के समय। मैंने अपने व्याख्यान में गोवर्धनाचार्य की चर्चा की थी, बहुत बड़े कवि, बारहवीं शताब्दी के महाकवि जयदेव के समकालीन, और कम महत्व नहीं है उनका। कालिदास, बाण, भवभूति, भारवी, जयदेव जैसे महाकवियों की पंक्ति में वो भी एक बड़े कवि हैं। उन्होंने कहा कि कालिदास सारी खेती संस्कृत साहित्य के क्षेत्र की काट ले गए, कुछ सीला जो था वो भवभूति चुन करके ले गए, हम तो उनकी हथेली से गिरे हुए जो दाने हैं उनको बीनते रहते हैं। वो शिल के बाद भी उच्च वृत्ति वाले हम बचे हैं, ऐसे कवि, सारस्वत क्षेत्र के ऐसे कवि हम लोग हैं, ऐसा उन्होंने कहा था। कविताओं में मैंने कहा था कि ये शिलोञ्छ का, शिला बीनने का बिंब आया है और भी। हिंदी साहित्य के जाने माने आचार्य और प्रखर समीक्षक डॉक्टर विजय बहादुर सिंह ने बताया कि सुकवि भवानी प्रसाद मिश्र ने बड़ी लंबी कविता एक, एक लंबी कविता लिखी और उसमें सीला बीनने का रूपक उन्होंने बांधा है कविता के संदर्भ में, जो गोवर्धनाचार्य कर गए थे अपनी छोटी सी आर्या में, मुक्तक में। भवानी प्रसाद मिश्र तो लंबी कविता ही लिखेंगे उसको लेकर के। आचार्य विजय बहादुर सिंह भवानी प्रसाद मिश्र की कविता के कदाचित सबसे बड़े विशेषज्ञ हैं हमारे बीच, और भवानी प्रसाद मिश्र ग्रंथावली का संपादन उन्होंने किया है। मेरे अनुरोध पर उन्होंने वह कविता भेजी। उस कविता का प्रसंग पहले थोड़ा बताना अपेक्षित होगा। रघुवीर सहाय ने भवानी प्रसाद मिश्र जी को थोड़ा छेड़ दिया था कभी। ये बहुत पुरानी बात है, यह भी शायद पचासों साल पहले की ही बात होगी। तो उन्होंने कहा था कि आप तुकबंदी ज्यादा करते हैं, ऐसा कुछ कह दिया, और शिल्प की तरफ ज्यादा ध्यान है आपका कि क्या, आपके घड़े में पानी कम है, ऐसा कुछ भी उन्होंने कह दिया। तो भवानी प्रसाद मिश्र को बात लग गई होगी, उन्होंने कविता लिखी है लंबी उसके जवाब में, और एक कवि कवि की प्रतिक्रिया शिल्प को लेकर के, अपनी कविता की रचना प्रक्रिया को लेकर के ये कविता है।
उसको मैं प्रस्तुत करूँगा। तुम्हें जरा ज़्यादा, तुके जरा ज़्यादा है तुम्हारे पास, कहा गया हमसे, और हम हो गए उदास। पास और उदास की तुक उन्होंने खुद ही भिड़ाई है, और जिन्होंने चिढ़ाया है उसकी बात कहते हैं कि तुकें जरा ज़्यादा है तुम्हारे पास, कहा गया हमसे और हम हो गए उदास। बेतुके होने की कोशिश में काम चलाने लगे कुछ कम से। अच्छी पंक्तियाँ हैं। तो बोले, यह जो आपका घड़ा है पानी उसमें लगभग नहीं है, वह पत्थर ही पत्थर से भरा है। बहुत ज़्यादा पत्थर डाल दिए तुमने चोंच से अपनी कविता के घड़े में। प्यास इससे तुम्हारी बुझ जाएगी, मगर तुम ही बताओ भला ऐसी कविता और किसके काम आएगी। मैंने कहा, वे पत्थर नहीं है साहब, शिल्प है यह। तो वे बोले, यूँ ही नहीं, तो वे बोले यूँ ही नहीं, ज़ोर से हंसकर कि भले आदमी इसे जरा फिर से कह, और भी किसी से अभी कहीं बात शिल्प की की है और काफी लंबी चौड़ी। हम शिल्प का यह खेत खेल समझना चाहते हैं, अक्ल और भावना और आम आदमी से इसका मेल समझना चाहते हैं। हम आ, हम कवियों में आते जाते हैं अक्सर, इसमें से कुछ शिल्प की, कुछ विचार की, कुछ भावना की, कुछ आम आदमी की बात कहते हैं। और कहीं कहीं चलती है तुम्हारी चर्चा तो वे <clears throat> बातें छेड़ते हैं। जैसे अपनी समझ से एक गन्ने के खेत को उखाड़ कर धानी में पेर दिया और पेश कर दिया आम आदमी के सामने, पत्थर डाले पानी नहीं रस का घड़ा। मैं सोच रहा हूँ खड़ा खड़ा कि आज के ऋषियों से कविता तो बनती नहीं है, वक्तव्य देते हैं। कभी जरा छोड़ा, कभी कभी जरा छोटा तो कभी बहुत बड़ा, और लोगों को अपनी कविता और लोगों को अपने वक्तव्यों से डराते हैं। हमने कहा न कोई, हमने कहा न कोई बरस भर से हम कवियों के पास आते जाते हैं और वे हमें अपनी कविताएँ सुनाते हैं, नहीं भी सुनाते हैं तो हम कुछ न कुछ पूछ लेते हैं या कह देते हैं, जैसे हमने अभी कहा तुमसे कि तुकें जरा ज्यादा हैं तुम्हारे पास, तो तुमने शिल्प से भरा।
तो तुमने अपने शिल्प से घड़े को शिला पर मार तो तुम अपने शिल्प से, शिल्प के घड़े को शिला पर मारो, हमारे आगे ऐसी बातें मत बघारो। मैं सोच में पड़ गया कि आदमी आम है या खास है, शिल्प तक की व्युत्पत्ति इसके पास है, और तुकों को यह ठीक जगह पर भी ज़्यादा गिनता है। और कौंधी मेरे मन में शिल्प की व्युत्पत्ति की धातु है इसमें शिल, <clears throat> शिला का कहाँ कुछ नहीं है। शिल्प के, शिल्प में शिल का है और मतलब होता है उसका चुनना, और सो भी चमकते हुए दाने कटनी हो जाने के बाद खेत में जो गिर कर रह जाते हैं, बोलचाल में इसे सिला बीनना कहते हैं। तो तुके कम करके मैंने चमकदार बिखरे दाने बीनने की कोशिश की और बीने, मगर इस आदमी ने इसे चाहे जो कहकर हँसी उड़ाई, पत्थरों से भरा कहना चाहता है और कहता है उसे मैं पत्थर पर दे मारूं। जबकि सच कहूँ थोड़ी हिम्मत बांधकर तो कारू का खजाना है मेरी कविता, चाहे अक्ल के ख्याल से देखो, चाहे भाव के, चाहे ख्याल से आम आदमी के घाव के। और फिर तिस पर सपाट बयानी है यह, इसमें युगबोध है, बड़े शोध के बाद हाथ आई है यह। जाने किस समालोचक का छोटा भाई है यह, कि सारे गुणों के बावजूद कहता है अपने शिल्प को शिला पर दे मारो, मुझे इसकी नहीं सुननी चाहिए, तुके न सही चमकदार दाने चुनना चाहिए और सजाना चाहिए उन्हें किसी कल्पना की शक्ल में, जब भूख से ज़्यादा ज़रूरी है कल्पना को बुझाना। भाई रघुवीर सहाय जरा तुम सुझाना, क्या मैं अपनी तुकों को छोड़कर तुम्हारे शिल्प पर उतर आऊँ? कोई बरस भर से तो यह कविता है और पूरे खेत से शिला चु, चुनने का रूपक बांधा गया है, उससे जुड़े हुए बहुत सुंदर ढंग से पिरोया है। और जवाब एक कवि की ओर से जो दिया जाता है तुके और शिल्प के संबंध को लेकर के प्रखर जवाब दिया है उन्होंने। और उन्होंने शिला शब्द की शिलोंच में जो धातु है उसकी व्युत्पत्ति की ओर भी धातु की दृष्टि से बात की है। संस्कृत व्याकरण के अनुसार तो शील धातु है, शीलती और शीलयति दोनों रूप उसके चलते हैं भुआदिगण और चुरादिगण में। आचरण है।
और भी अनेक इस प्रकार के अर्थ उस धातु के हुआ करते हैं। अर्चन, पूजन, अभ्यास आदि भी अर्थों में वह आती है। अंत में, पिछले वक्तव्य में मैंने जो रामविलास शर्मा की कविता की बात की थी, उसको मुझे पढ़ना चाहिए था, अब मुझे लगा, क्योंकि भवानी प्रसाद मिश्र की कविता के संदर्भ में रामविलास शर्मा भी एक खेत देखते हैं अपनी कविता में। वो भी उसी तरह से बहुत बेबाक ढंग से सपाट बयानी करते हैं, लेकिन गाँव गिराव जो रामविलास शर्मा ने साठ सत्तर साल पहले का देखा है, कुछ और पहले का, और उसकी शब्दावली जो हमसे छूट गई है, हम कितना कुछ हमसे छूट गया है और रीते हम हो गए, इस पर भी चूँकि बात कर रहे हैं तो उस कविता को अब मैं पढ़ना चाहता हूँ। पूरी हुई कटाई अब खलिहान में, पीपल के नीचे है राशि सुची हुई, दानों भरी पकी बालों वाले बड़े, फूलों पर फूलों के लगे अरंभ हैं। सारी शब्दावली अवध के इलाके की, गाँव की, बैसवाड़ा में जो वो रहे, बगही बरहे दीख पड़े अब खेत में, छोटे छोटे ठूंठ ही ठूंठ रह गए। अभी दोपहरी में पर आकाश को चांदी का पात किए है, तप रहा। छोटा सा सूरज सिर पर बैसाख का, काले धब्बों से बिखरे हुए खेत में, फटे अंगोछों में बच्चे भी साथ ले, ध्यान लगा सीला चमार हैं बीनते, खेत कटाई की मजदूरी इन्हीं ने, जोता बोया सींचा भी था खेत को। बहुत मार्मिक हो जाती है। रामविलास शर्मा कह रहे हैं कि फटे अंगोछों में बच्चे भी साथ ले, ध्यान लगा सीला चमार है बीनते, खेत कटाई की मजदूरी। उनसे कह दिया गया है कि जो सीला बीनोगे उसी में मजदूरी है। लोकधर्मी परंपरा के जिन सुभाषितों पर मैंने काम किया है उसमें तो बेगार के वर्णन खूब आते हैं। भागवत में भी बेगार कराने के लिए पकड़ लिया जाता है। परमहंस ऋषभ देव को, उस पर मैंने अन्यत्र खूब चर्चा की है। बेगार करने के लिए हजारों साल पहले भी पकड़ लिया जाता था, मजदूरी नहीं दी जाती थी।
रूप तरंग 1956 में रामविलास शर्मा का कविता और निबंधों का संग्रह छपा था, विनोद पुस्तक मंदिर आगरा से। बासठ साल उसको छपे हुए हो गए। उसके पहले ये कविता लिखी होगी। और रामविलास शर्मा और भवानी प्रसाद मिश्र दोनों एक कवि के रूप में स्मरणीय हैं। खासतौर से रामविलास शर्मा, जिनको समीक्षक के रूप में ज़्यादा जाना जाता है। इसके साथ ही यह वक्तव्य मैं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।